दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अंग्रेज़ों के टाइम में जो ज़मींदारी सिस्टम चला करता था हमारे देश में, उसके बारे में। ज़मींदारों के बीच में एक ऐसा भी वर्ग था जिनसे ज़मींदार लोग हमेशा परेशान रहते थे, यहाँ तक कि उनसे डरते भी थे। वो वर्ग था किसानों के बीच से ही। किसान किसान के बीच से कुछ ऐसे भी किसान हुआ करते थे जिनके पास ज़्यादा ज़मीनें हुआ करती थी, ठीक है, जिनका रुतबा इतना ज़्यादा हुआ करता था कि ज़मींदार भी उनसे डरते थे। ज़मींदार को जो टैक्स देना चाहिए रहता था, ठीक है, ज़मींदार किसानों से टैक्स लेता था और उस टैक्स को अंग्रेज़ों के पास जमा करता था। लेकिन ये जो बड़े बड़े किसान होते थे जिनको जोतदार कहा जाता है, ये जोतदार लोग पूरा पैसा कभी देते ही नहीं थे, एकदम परेशान करके रख देते थे। और यहाँ तक कि जो लोकल किसान रहते थे उनको भी ज़मींदारों के खिलाफ में भड़का देते थे। हमारे देश में जो ज़मींदारी सिस्टम की नींव रखी गई थी, तो इसके लिए अंग्रेज़ों ने ये सबसे पहले तो ये क्वेश्चन उठाया कि हमें कृषि में सुधार करना है, इसके साथ साथ में हमें निर्धारित रेवेन्यू भी मिलना चाहिए। इसका ठेका लेगा कौन, इसको देने का, हमारे पास जमा करने का। तो कंपनी के जो अधिकारी थे उनके बीच में काफ़ी लंबा वाद विवाद चला था इसमें। फिर इसके बाद बंगाल के जो राजा थे, इसके साथ साथ में जो ताल्लुकेदार थे, जो ताल्लुकेदार होते हैं वो व्यक्ति जिसके साथ ताल्लुक यानी संबंध हो, आगे चलकर ताल्लुक का अर्थ क्षेत्रीय इकाई हो गया था। तो जो राजा हुआ करते थे और ताल्लुकदार हुआ करते थे, इनके साथ में अंग्रेज़ों ने istmarari system को लागू किया था। इस्तमारी istmarari system को लागू किया था। अब इन्होंने क्या काम कर दिया, ये जो राजा और ताल्लुकदार थे इनको ही ज़मींदार के रूप में उन्होंने वर्गित कर दिया इनको, और उन्हें सदा के लिए कह दिया कि हमको आप सौ रुपया एक निर्धारित रकम रिवेन्यू आप हमें जमा करते जाइए। उन्होंने परिभाषा में ये कहा था, जमींदार गांव में भूस्वामी नहीं है, बल्कि वो अंग्रेज का राजस्व समाहर्ता मतलब संग्राहक मात्र है। ऐसा अंग्रेजों की तरफ से जमींदार के लिए परिभाषा तय की गई थी। अब हमें तो मेनली मतलब है जोतदार से। जोतदार से जमींदार हमेशा एकदम डरे रहते थे, ठीक है। अब ये जो जोतदार होते थे, इनका जो एरिया है कई कई हजार एकड़ की ज़मीन वाले भी रहते थे। बड़े बड़े रकबे ये लोग अपने पास में रखे हुए थे। स्थानीय व्यापार और साहूकार के कारोबार भी इनका कंट्रोल हुआ करता था। इस प्रकार वे उस एरिया के जो गरीब किसान हैं इनके ऊपर व्यापक अपनी पावर का इस्तेमाल कर सकते थे।
उनकी ज़मीन का काफ़ी बड़ा भाग बटाईदारी में वो लोग दे देते। जैसे कि यदि मेरे पास ज़्यादा ज़मीन है तो मैं क्या काम करूँगा, गांव के जो गरीब किसान हैं या जिनके पास कम ज़मीन है, मैं उनको कहूँगा कि आप इतने एरिया में आप खेती करिए, अधिया में हम लोग खेती करेंगे, आप आपको जितने भी इसमें प्रोडक्शन हो रहा है उसका आप आधा रख लेना और आधा मेरे को दे देना। इस प्रकार से बटाईदार से भी वो अपना हिस्सा कमा लेते थे। गांव में जोतदारों की जो पावर थी जमींदारों से बहुत ज़्यादा आगे थी। जमींदार के विपरीत जमींदार रहते थे शहरी इलाके में, जोतदार तो गांव में ही रहते थे और गरीब ग्रामवासियों को काफ़ी बड़े वर्ग पर सीधा कंट्रोल अपना रखते थे। दूसरी बात, जमींदारों द्वारा जो गांव की जमा है, लगान है, टैक्स है, उसको बढ़ाने का वो हमेशा प्रतिरोध करते थे, घोर प्रतिरोध करते थे। जमींदारी अधिकारियों को अपने कर्तव्य का पालन करने से ये लोग रोकते थे। जो रैयत उन पर निर्भर रहते थे, मतलब जैसे मैं बड़ा किसान हूँ, मैं जोतदार हूँ, मेरे ऊपर जो छोटे किसान निर्भर हैं, तो मैं उन्हें अपने पक्ष में कर लूँगा और ज़मींदारों के खिलाफ में भड़का दूंगा। और ज़मींदार को राजस्व के भुगतान में जानबूझकर देरी करा देते थे। सच बात तो यह है, जब राजस्व का भुगतान नहीं किए जाने पर जमी जमींदार की जो ज़मीन है नीलाम हो जाती थी, उस टाइम में फिर क्या करेंगे, ये बड़े बड़े किसान लोग ही उस ज़मीन को खरीद लेते थे। इस प्रकार से ज़मींदार की जो ज़मीन थी वो नीलाम हो जाती थी, अपने हाथ से उनकी ज़मीन चली जाती थी। जो बंगाल वाला एरिया था, नॉर्थ बंगाल में सबसे ज़्यादा जोतदार प्रभावशाली व्यक्ति थे। हालांकि धनी किसान और गांव के मुखिया लोग भी बंगाल के अन्य भागों के देहाती इलाकों में काफ़ी प्रभावशाली बनकर उभरे थे। कुछ जगह पर इनको हवलदार कहते थे, कुछ अन्य स्थानों पर इनको गांटीदार या फिर मंडल कहते थे। इनके उदय से जमींदारों के अधिकार कमज़ोर पड़ने चालू हो गए थे। अब यहाँ पर सामने जो पिक्चर दिखाई दे रही है, ये उन्हीं बड़े-बड़े किसानों की, मतलब जोतदारों के घरों की पिक्चर है। ये एक रियल दृश्य आपको सामने प्रस्तुत किया गया था। उस दौरान अंग्रेज चित्रकारों के द्वारा कई सारे चित्र बनाए गए थे, उन्हीं चित्रों में से ये भी था। ये क्या है, आम लोगों के जनजीवन से संबंधित पिक्चर बनाए गए हैं। ये जो नीचे ये वाली जो पिक्चर आप देख रहे हैं, ग्रामीण बंगाल के एक घर का चित्र है। उन दिनों जोतदार और साहूकार लोग ऐसे ही घरों में रहते थे। आप देखिए ना, ये सिंगल ये सिंगल डबल मंजिल वाली बिल्डिंग में लोग रहते थे। तो आप सोच सकते हैं उस टाइम में वो लोग कितने इफ़ेक्टिव और कितने शक्तिशाली हुआ करते थे।